नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं हूं आपका अपना सुमित प्रताप सिंह। स्वागत है आप सभी का R.S.PROPERTIES के एक और नए वीडियो में। आज की जो प्रॉपर्टी है वो खास उन लोगों के लिए है जो कम पैसा लगाकर पैसा कमाना चाहते हैं। जी हाँ, एक ऐसी प्रॉपर्टी हमने फाइनली अरेंज की आप लोगों के लिए जिसमें अगर आपके पास बहुत कम पैसा है और पैसे से पैसा कमाने की इच्छा रखते हैं अगर आप, तो ये प्रॉपर्टी आपके लिए बेस्ट रहने वाली है, क्योंकि आज की जो प्रॉपर्टी है वो बिल्कुल आबादी क्षेत्र से अरेंज की गई है और आबादी से लगी हुई ये प्रॉपर्टी आपको मिल जाएगी जिसमें आप प्लॉटिंग भी कर सकते हैं। तो मतलब आप समझ सकते हैं कि कम पैसे की ज़मीन को ख़रीद कर पैसा लगाना भी नहीं है इतना और पैसा कमाया जा सकता है। भूमि की बात करेंगे, उत्तर प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट शाहजहाँपुर से कुल 30 किलोमीटर की दूरी पर आपको मिल जाती है ये प्रॉपर्टी, जिसकी तहसील रहेगी जलालाबाद, लगभग भूमि से 5 किलोमीटर पर। जलालाबाद तहसील से मात्र 5 किलोमीटर की दूरी पर आपको सारी सुविधाओं के साथ मिल जाती है एक प्रॉपर्टी, जो कि कुल 7 बीघा भूमि रहेगी। 7 बीघा प्रॉपर्टी, आबादी के इतना नज़दीक, कीमत मात्र 5 लाख रुपए। 5 लाख रुपए प्रति बीघा में आपको ये प्रॉपर्टी मिल जाती है, आबादी से बिल्कुल नज़दीक ही, क्योंकि ज़्यादातर जो प्रॉपर्टी आबादी के नज़दीक रहती हैं उनके रेट 20 लाख, 15 लाख, 30 लाख के रहते हैं, लेकिन ये प्रॉपर्टी आपको आबादी क्षेत्र से बिल्कुल नज़दीक मात्र 5 लाख रुपए प्रति बीघा में देखने को मिल जाती है। प्रधानमंत्री रोड से मात्र 200 मीटर पर यह प्रॉपर्टी है, जहां पर हाईवे भी मात्र 1 किलोमीटर पर है। छः व्यक्तियों के नाम पर कुल प्रॉपर्टी रहेगी, जो कि ओबीसी वर्ग से है और 90 फीट के आसपास का फ्रंट आपको रोड साइड देखने को मिल जाता है। भूमि की बात करें यहाँ पर तो लाइट की कनेक्टिविटी प्रॉपर आपको मिल जाएगी। लाइट की कनेक्टिविटी, कनेक्टिविटी के बाद अगर हम बात करते हैं तो फसल जो है वो भी आप प्रत्येक प्रकार की कर सकते हो, धान, गेहूं, गन्ना, आलू, सरसों, मक्का, बाजरा, जो भी कुछ आप करना चाहें इस भूमि पर। 30 फीट का मात्र वाटर लेवल आपको मिल जाता है। जलालाबाद इसकी तहसील आपको मिल जाती है मात्र 5 किलोमीटर पर, जो कि आपका मेन मार्केट रहेगा। जलालाबाद में आपको ज़रूरत का प्रत्येक सामान मिल जाएगा, ज़रूरत के प्रत्येक चीज़ आपको यहाँ नॉर्मल मार्केट में मिल जाएगी, चाहे वो हॉस्पिटल हो, पेट्रोल पंप हो, कॉलेज हो, स्कूल हो या अन्य सुविधाएं। प्रॉपर्टी की बात करें तो प्रॉपर आबादी से कनेक्टेड प्रॉपर्टी है। 1 किलोमीटर पर आपको आने जाने के संपूर्ण साधन हाईवे में पर भी मिल जाएंगे और ट्रेन की सुविधा भी आपको नज़दीक 30 किलोमीटर शाहजहाँपुर में मिलेगी। भूमि की बात की जाए तो लगभग 80 से 85% के आसपास आपको हिंदू आबादी मिल जाती है इस लोकेशन के आसपास। तो जो भी व्यक्ति इंटरेस्टेड हो इस कम कीमत की प्रॉपर्टी जिस पर आप पैसा लगाकर पैसा कमा सकते हैं, तो आप तुरंत इसको खरीद सकते हैं इस शानदार ज़मीन को। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और हमारे पास और भी कम कीमत की ज़मीनें आ चुकी हैं जिसकी रेट पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार रुपये प्रति बीघे के हैं। तो ऐसी ज़मीनें भी हमने शाहजहाँपुर, फर्रुखाबाद से अरेंज कर दी हैं जो 25 और तीस हज़ार के रेट में आपको मिलने वाली हैं। तो जल्द से जल्द कांटेक्ट करें R.S.PROPERTIES के स्क्रीन पर दिख रहे मोबाइल नंबर पर और ख़रीद लें इन शानदार ज़मीनों को। मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो में। जुड़े रहिए अपने परिवार R.S.PROPERTIES से। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। जय श्री कृष्णा।